हलो स्टुडेंट्स, आज हम बोर्ड एक्जाम की तैयारी के लिए कुछ इंपार्टिंट बायोजी के पॉइंट्स की चर्चा करेंगे पाली गोनम भूर्ण कोस कैसा होता है? तो यह साथ कोस की और आठ केंदर की होता है याद रखना यह बहुत इंपार्टिंट है एक्जाम के लिए पाली गोनम भूर्ण कोस में साथ कोसिका और आठ केंदर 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 की अंड उपकरण किन से मिलकर के बना होता है? तो एक अपैरेटस आपने नाम सुना होगा अंड उपकरण या एक अपैरेटस किन कोसिकाओं से मिलकर बना होता है? तो एक अंड कोसिका होती है और दो सहायक कोसिकाओं होती है means one egg cell and two synergid cell त्री कोसिकी परागकण में क्या होता है? तो त्री कोसिकी परागकण में एक वर्धी कोसिका मतलब बेजटेटिव सेल और दो मेल गयमिट या नर्युगमक होती है तीन कोसिकी परागकण में क्या होगा? एक वर्धी कोसिका होगी जिसे हम बेजटेटिव सेल कहते हैं और दो नर्युगमक होंगी मेल गयमिट जरायूजी अंकुरण किस में मिलता है यह राईजो फोरा में मिलता है जरायूजी अंकुरण क्या होता है जब बीज जो है फल के अंदर ही अंकुरित हो जाए तो इसे जरायूजी अंकुरण या विवी पैरी या पित्रस्थ अंकुरण कहते हैं और इसका एक्जामपल राई सेचन के फल्स रूफ होता है डबल फर्टिलाइजेशन के फल्स रूफ होगा पुस्प में दल का कार्य क्या है दल का मतलब पेटल पेटल का कार्य क्या है फ्लावर में तो कीट परागण में मदद करना है help in एंटोमोफिली कीट परागण को हम एंटोमोफिली कहते हैं याद रखना ये भी पूछा जाता है कि एंटोमोफिली क्या होता है तो कीट परागण को हम एंटोमोफिली कहते हैं सेब को आभासी फलकियों कहा जाता है तो सेब का जो विकास होता है वो अंडासे के अतरिक्त ठीक पुसपासन को थैलमस कहते हैं तो अंडासे के अतरिक पुसपासन से इसका विकास होता है इसलिए सेब को अभासी फल कहते हैं क्योंकि जिसका विकास अंडासे से होता है उसे हम सत्य फल कहते हैं लेकिन ये सेब जो है आभासी फल होता है ये भी इंपार्टिंट है जाम क male gametophyte और female gametophyte का विकास कहां पर होता है तो male gametophyte अर्थात नर्युग मकोदभित का विकास पराग कोस में होगा पराग कोस में एंथर कहते हैं इसे और मादा युग मकोदभित या female gametophyte का विकास बीजांड में होगा या इसे हम ovule कहते हैं परपरागर से लाब क्या है, ञnek, क्रास पॉलिनेशन से हमको क्या लाब होता है, तो उननत जातियों का विकास होता है, ञnek, मतलब एड़वांस वेराइटी डेवलप होती है, परपरागर से, बीज जो होगे स्वस्थ होंगे, और बीज अधिक संख्या में बनते हैं, तो ये परपरागण के लाब हैं क्या हैं उन्नत जातियों का विकास होगा बीज स्वस्थ होंगे और अधिक संख्या में बनेंगे वहीं परपरागण से हानी क्या है ठिक डिस एडवांटेजिज आफ क्रास पॉलिनेशन क्या होगा तो बाह साधनों पर निर्भरता मतलब परपराग कब होगा कितने समय होगा तो ये बाह साधनों पर निर्भरता ये हानी है परपरागण की और इसमें अधिक उर्जा हानी होती है क्यों क्यों क्योंकि ज्यादा मात्रा में पराकण उत्पन्न करना पड़ता है इसलिए अधिक उर्जा की हानी होगी परपरागण के द्वारा सुपतावस्था या प्रसुपति क्या होती है इसे हम dormancy कहते हैं तो बीज अंकुरित होने की अच्छमता मतलब बीज जर्मिनेट नहीं हो पा रहा है इस अच्छमता को हम सुपतावस्था या प्रसुपति कहते हैं अनिशेख फलन क्या होता है तो बिना निशेचन के फल निर्मार की प्रक्रिया formation of fruit without fertilization इस काड़दा पार्थिनो कारपी तो अनिशेख फलन को हम पार्थिनो कारपी कहते हैं इसमें निशेचन नहीं होता और बिना निशेचन के ही फल बन जाया करता है अच्छछा अनिशेख फलन को प्रेरित करने वाला हार्मोन कौन सा है अनिस एक फलन को प्रेरित करने वाला हार्मोन ये कोई आक्सिन है और इसका नाम है NAA पूरा नाम नैप्थलीन एसिटिक एसिड तो ये अनिस एक फलन को प्रेरित करता है ये भी इंपार्टिंट है एकजाम के लिए मनुस्य द्वारा स्वेच्छा से कराया गया परागण क्या कहलाता है मतलब मनुस्य जब अपनी इच्छा के अनुसार पराकड़ों को वर्तिकागर तक पहुचाता है तब इसको हम क्रत्रिम पर परागण कहते हैं और इसे हम आर्टिफीसियल पॉलिनेशन कहेंगे तो मनुस्य अपनी इच्छा के अनुसार पराकड़ों को वर्तिकागर तक पहुचाता है यही करत्रिम परागण है वायू परागित पुस्पों की विसेशताएं क्या होती हैं तो वायू परागित पुस्पों की विसेशताएं पुस्प अनाकरसक होते हैं मतलब उनमें attraction नहीं होता है, उनकी पुतन तु लंबे होते हैं, पुतन तु का मतलब होता है filament, तो पुंकेसर की जो filament होंगे, वो लांग होंगे, पराग कण हलके होंगे, मतलब pollen grain light होते हैं, पुस्प छोटे, flower small, तो ये वायू परागित पुस्पों की विशेस्ताएं हैं, ये भी important है exam के लिए, साल्विया में परागण किसके द्वारा होता है, तो साल्विया में परागण कीटों के द्वारा होता है, ठिक, तो ये पूछा जाएगा, ये बिकल्प का पसंदीदा कुश्चन है, बिकल्पी कुश्चनों का, बिकल्प में अक्सर ये रहता है, साल् वा मादा पुस्प एकी ही पौधे में उत्पन्नों ठिक मेल एंड फीमेल फ्लावर एकी ही प्लांट में जब उत्पन्नों होते हैं तब इस इस्थित को हम उभय लिंगास्त्रई कहते हैं उदाहरण क्या है इसका लौकी है ठिक लौकी है या कद्दू है तो ये कुकरबिटे के जो मेंबर होते हैं ये सब उभय लिंगास्त्रई रहते हैं एक लिंगास्त्रई को हम डायोसियस बोलते हैं तो नर्वा मादा पुस्प जब अलग-अलग पौधे में होते हैं तब इसको हम एक लिंगास्त्रई बोलते हैं या डायोसियस बोलते हैं और इसका एक्जामप परिपक्को हो जाएं कौन नर एवं मादा जननांग तो नर वं मादा जननांग जब एक साथ परिपक्को होते हैं ठीक male and female six argon are matured at same time ठीक तो इसे हम homo gami कहेंगे पूरो pumpakkota क्या होती है इसको हम protendry बोलते हैं यहाँ पर भी नाम से पता चल रहा है कि पूरो माझने पहले pumpakkota माझने पूंकेसरों का परिपक्को होना मतलब जब नर वहाग मादा से पहले परिपकको हो जाता है तब इसे हम protendry कहते हैं ब्रून पोसी बीज ये क्या होते हैं ये भी important है ब्रून पोसी बीज और अब ब्रून पोसी बीज इनके example बिकल्प में पूँच लेते हैं तो ब्रून पोसी बीज क्या है बीज में ब्रून पोस उपस्थित हो ब्रून पोसी बीज न तो जिस बीज में ब्रून पोस प्रिजेंट होता है उसे हम एंडो स्पर्मिक सीड या भृूण पोसी बीज कहते हैं इसके एकजामपल है मक्का, गेहों, कोकोनट और ये जौब मतलब ज़्यादा तर जो एक बीज पत्री पोधे होते हैं वो भृूण पोसी बीज होते हैं अब भृूण पोसी बीज क्या है बीज में भूड़ पोस नहीं होता है ठीक, एंडो स्पर्म अपसेंट इन सीड तो इसे हम नान एंडो स्पर्मिक सीड कहते हैं और इसके एक्जामपल है चना है, मटर है मूँफली है ठीक, तो ये आपके बोर्ड एक्जाम के लिए बहुत important point है Thank you for watching